Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही इम्पॉर्टेंट लेटर जो कि ट्वेल्थ के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और ट्वेल्थ के एग्ज़ाम में, आपके कल के एग्ज़ाम में बहुत मतलब बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ये लेटर आपको लिखने के लिए ज़रूर आएगा। सो, इसलिए मैंने ये जल्दी जल्दी लिखा और मैंने सोचा कि ये आप लोगों तक पहुंचा सकूँ ताकि कोई भी बच्चा लिखने से चूके ना, मतलब इतने नंबर तो एटलीस्ट मिल ही जाएँ जो लेटर में आपको मिलते हैं। और मैं आपको बता दूँ, एक एक चीज़ पे नंबर कटता है क्योंकि लेटर तो सभी लिख लेते हैं, बट उसमें टीचर आपका ये चेक करता है कि कौन सी चीज़ कहाँ लिखनी है, वो वहाँ पे सही जगह पे है या फिर नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। Write a letter to editor of newspaper about frequent breakdown of water supply in your locality. ठीक है, तो इस टॉपिक पे आपको मतलब इसी पे ही आपको लेटर लिखना है। तो लेटर लिखने का सबसे फर्स्ट रूल, आपको जो भी आपका नाम होगा एंड आपका एड्रेस होगा वो आपको इस साइड लिखना है, फिर डेट मेंशन करना है। देन फिर आपको to the editor Times of India, जिसको भी आपको लिखने के लिए बोला जाएगा, हो सकता है कि उसमें मेंशन कर दे, तो वो भी आपको यहाँ पे वही चीज़ें मेंशन करनी होगी। और अगर नहीं करता है क्वेश्चन में मेंशन, तो ये आप अपने मन से आपने जहाँ आप रहते हैं वहीं का लिख सकते हैं। ठीक है, देन फिर उसके बाद to the editor Times of India branch Jabalpur, मतलब जो भी आप जहाँ रहते हैं वहाँ का, या फिर अगर मेंशन किया हुआ है क्वेश्चन में तो आप उसको मेंशन कर सकते हैं। देन फिर आपका आता है सब्जेक्ट। फ्री सब्जेक्ट में आपको बस वो चीज़ें लिखनी है जो आपने ऊपर लिखी है, मतलब इसको अलग से याद करने की ज़रूरत नहीं है आपको, ये आपको क्वेश्चन में लिखा हुआ मिलेगा। Frequent breakdown of water supply in Civil Lines Jabalpur. So let's start. <clears throat> इधर साइड आपको सर लिखना है, मतलब ये जो चीज़ें हैं ना ये एक लाइन में रहती हैं, ऐसा नहीं हो सकता कि आप यहाँ पे सब्जेक्ट लिख दें और सर यहाँ से शुरू करें, तो ये भी मार्क्स मतलब आधे नंबर तो इससे ही कट जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। I Sunil Kumar, resident of Civil Lines Jabalpur. First line में आपको कुछ नहीं लिखना है, आपको बस अपना नाम लिखना है जिस नाम से आप लेटर लिख रहे हैं, और आपको बताना है कि मैं कहाँ रहता हूँ। ठीक है, तो ये हर कोई हर बच्चा लिख लेगा, इसको भी आपको रख मतलब रटने की ज़रूरत नहीं है। I would like to invite your attention, मतलब मैं चाहता हूँ आपका अटेंशन चाहता हूँ किस चीज़ किस चीज़ के लिए, about frequent breakdown of water supply in my area. मतलब मेरे एरिया, मतलब ये भी मैं आपको इसका मतलब भी समझा दे रही हूँ कि जो एरिया में हो रहा है फ्रीक्वेंट ब्रेकडाउन वाटर का, उसी के आ, मतलब रिगार्डिंग ये लेटर है। और आपको ये चीज़ें भी याद नहीं करनी, यहाँ तक तो आप क्वेश्चन से देख के ही लिख सकते हैं। सो, uh, मैं जानती हूँ कि आप लोगों को अभी ऐसी चीज़ें चाहिए जो आपके दिमाग में फिट बैठ जाए और आप एग्जाम में लिख सके। दैट्स वाई मैंने ऐसा ही लिखा है ताकि आपको बता सकूँ। तो ये चीज़ें आपको क्वेश्चन में मिल जाएंगी यहाँ तक। फिर उसके बाद आपको लिखना है the water supply in my area is badly affected. जब भाई बुरा रहेगा कोई चीज़ तभी तो आपको उसकी कंप्लेंट डालनी है। तो सबसे बड़ी बात कि आपको ये मेंशन करना होगा कि मेरे एरिया में जो वाटर सप्लाई है वो बहुत ज़्यादा अफेक्टेड है, बैडली अफेक्टेड, पूरी तरीके से।
बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो आप ये लेटर लिख रहे हैं। तो आपको बस ये एक लाइन उसमें जोड़ देनी है कि the water supply in my area is badly affected due to frequent breakdown. ठीक है, तो ये भी आपको ऊपर में मिल जाएगा। मतलब आप देखिए मैंने इसमें बहुत ज़्यादा वर्ड्स अपनी तरफ से यूज़ नहीं किए, लेकिन हाँ लेटर है तो थोड़ा तो बड़ा लिखना पड़ेगा। तो कुछ चीज़ें हैं जो आपको मेंशन करनी पड़ेगी, बाकी आपको कुछ भी बहुत ज़्यादा मतलब इसको याद करने पे प्रेशर नहीं देना होगा। We the resident of Civil Line, देखिए ये भी मैंने पहले ही लिख दिया है तो इसमें भी बहुत ज़्यादा कुछ याद नहीं करना है। We the resident of Civil Lines have already intimated the matter to local councillor office. मतलब आपको ये भी तो बताना पड़ेगा कि आपने ये आ, हम डायरेक्टली newspaper में तो कोई कंप्लेन देते नहीं है, उसके पहले हमें ऑफिस में जाके कंप्लेन करनी होती है। तो ये चीज़ आपको मेंशन करनी पड़ेगी कि मैंने पहले ही councillor, councillor office and municipality office में कंप्लेन कर दी है। तो ये एक लाइन और आपको जोड़ना है बस। उसके बाद मतलब आपने क्या लाइन जोड़ा अभी तक कि हमारा एरिया जो है वो बैडली अफेक्टेड है फ्रीक्वेंट वाटर ब्रेक वाटर के फ्रीक्वेंट ब्रेकडाउन से। देन फिर ये नया लाइन बस ये आपने जोड़ा है, ठीक है, कि मैंने काउंसिलर ऑफिस और म्यूनसिपैलिटी ऑफिस में कंप्लेन कर चुका है, मतलब हमने कंप्लेन कर चुका है। उसके बाद आपको बस और क्या लिखना है, we have also escalated the matter to local water board office. मतलब आपको सारी ये बस बतानी है कि हमने यहाँ कंप्लेन कर दिया, हमने यहाँ इंटीमेट कर दिया, कुछ कुछ चीज़ें ये चीज़ें आपको जोड़नी पड़ेंगी जिससे आपके मार्क्स बढ़ेंगे, ठीक है। तो दो तीन लाइन आपने ये जोड़ दिया। देन फिर neither of the above offices has given any solution to the above stated problem. मतलब ये जो प्रॉब्लम है जो वाटर फ्रीक्वेंट ब्रेकडाउन की वाटर की, इससे रिलेटेड जैसे मैंने यहाँ यहाँ कंप्लेन किया पर किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया, आपको सिर्फ एक लाइन में ये बता देना है, ठीक है। देन फिर लास्ट में आपको दो लाइन और जोड़ना है कि I request you to highlight the matter in your newspaper so that the supply of water can be restored properly without further delay. आपको ये भी बताना है कि ये जो हुआ है इस आ, मतलब आपको बस लास्ट में करना है कि आप प्लीज़ अपने newspaper में ये जो आ, मैंने जो लेटर लिखा है इसको छाप दीजिए ताकि जो हमारा एरिया में जो वाटर की प्रॉब्लम है वो फिर से ठीक हो सके बिना डिले। तो यही आपको लास्ट वाले लाइन में लिखना है। मतलब इसमें कुछ भी बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है, आप चाहें तो बहुत ईजिली आप इसको अपने वर्ड्स में भी लिख सकते हैं। थैंकिंग यू, और देन फिर आपको अपना नाम लिखना नहीं भूलना है क्योंकि ये लेटर है, आपको पता है ये एप्लीकेशन नहीं है। तो कुछ चीज़ें होती हैं लेटर की कि इसके रिगार्डिंग मतलब जैसा लेटर लिखा जाता है वैसे ही लिखा जाता है और उसी से आपके हाफ हाफ नंबर करने के चांसेस होते हैं। तो मैंने अपनी तरफ से बहुत कोशिश की है कि ये बहुत ईजी बना सकूँ हर बच्चे के लिए ताकि वो कल एग्जाम में लिख सके। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कीजिए, किसी और क्वेश्चन में डाउट होगा तो जब ज़रूर कॉमेंट कीजिएगा, मैं ट्राई करूँगी आपकी हेल्प करने की। शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ, और अगर चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye, take care and all the best.